हेलो दोस्तों क्याल चाले मैं हूँ Mr. Tech aka Mohit तो दोस्तों Motorola के G6 Plus को एकदम वायाद प्राइसिंग पे लाँच करने के बाद आज Motorola ने लाँच किया है एक गजब का फोन जो की मेरे हिसाब से Asus के Zenfone Max Pro M1 को कड़ी टक कर देगा और हाँ अगर आपको ऐसे ही आने वाले आसम वीडियो की नोडिफिकेशन चाहिए तो फटा फट नीचे सब्सक्राइब बटन दबा के बेल आइकन दबा दीजे तो बस अब चलते हैं और बात करते हैं इसके बारे में तो दोस्तों Motorola वालों ने इसको लाँच किया है 15,999 रुफे में जो की इसके हिसाब से ठीक ठाक प्राइसिंग लगी मुझे तो दोस्तों बात करते हैं इसके looks and design की तो इसमें आपको सामने bezel-less design मिलता है जिसमें आपको iPhone 10 जैसा चौड़ा सा नौश मिलता है और नीचे वाली चिन में Motorola की branding है बागी चलते हैं पीछे और इसमें आपको पीछे dual cameras मिलता है जिसका लोग भी बिलकुल iPhone 10 जैसा है जो कि Xiaomi भी copy करता है और उसके नीचे आपको मिलता है एक fingerprint sensor जिस पे Motorola का logo printed है उसके नीचे लिखा है Android 1 और हाँ ये एक Android 1 वाला फोन है और आप बात करते हैं इसके specifications की शुरुवात करते है Android से तो इसमें आपको मिलता है Android 8.1 Oreo Android 1 के support के साथ जिससे आपको regularly monthly security updates मिलते रहेंगे और साथ मैं आपको Motorola ने promise किया है कि जल्द ही आपको Android Pi भी इसमें मिलने वाला है फिर बढ़ते हैं display की ओर तो इसमें आपको मिलता है 6.2 इंचेस का full HD plus IPS LCD वाला display जो की आता है एक notch के साथ जिसके वजह से इसका aspect ratio बन जाता है 19 ratio 9 और अब हम बात करते हैं इसके performance की तो इसमें आपको मिलता है Qualcomm का Snapdragon 636 प्रोसेसर जो की एक octa-gore प्रोसेसर और की सारी कोर्स cryo 260 के architecture पर बेस्ट है और काम करती है 1.8 dhz पर और मिलता है आपको इसमें Adreno का 509 GPU और इसमें आपको मिलती है 4GB की RAM और 64GB की internal storage और उसको भी आप expand कर सकते है 256GB तक क्योंकि इसमें आपको dual sim hybrid slot मिलता है और अब बात करते हैं इसके cameras की तो back में आपको मिलता है dual camera setup जिसमें से primary sensor 16MP का f1.8 aperture का shooter है जिसका size है 1.12 micron और ये मुझे at least on paper बहुत ही गजब का लगा है और secondary sensor 5MP का है जो की सिर्फ depth sensing के लिए काम आता है और इसमें आ flash और front में आपको मिलता है 12MP का f2.0 aperture का shooter जिसका size है 1.25 micron और अब बात करते हैं battery की जो की इसकी सबसे बड़ी highlight है तो इसमें आपको मिलता है 5000 mAh की battery जो की आती है Motorola के turbo charge fast charging के साथ बाकि इसमें सारे जरूरी sensors आपको मिलते हैं और अब बात करते हैं कि मैं क्या सोचता हूं इस camera's है और snapdragon 636 मिलता है साथ मैं आपको 5000 mAh की battery मिलती है तो यह बहुत अच्छी बात है तो मेरे हिसाब से यह एक balanced phone है बाकी अभी अभी launch हुआ है तो इसकी पूरी specs पता नहीं चली है मुझे तो मैं अभी इतना कुछ कह नहीं सकता हूं इस phone के बारे में कि यह कैसा राएगा तो बस आज इस वीडियो में इतना ही यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लीव लाइक अपने thoughts को comment करो इस वीडियो को share करो और इतना सब कुछ कर लिया है तो चैनल को subscribe करके tech family का हिससा बन जाओ क्योंकि हम YouTube की सबसे strongest tech family बनने जा रहे हैं तो बस अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए peace out